Hello friends, कैसे हो आप? I hope आप अच्छे होंगे। बहुत दिनों के बाद आज मुलाकात हुई है। स्वागत है आपका Jai maa tarot channel में। Jai maa tarot आपका अपना टैरो। गाइस, Jai maa tarot की जनरल रीडिंग का टॉपिक है AAPKE PERSON की current feeling. जी हाँ, AAPKE PERSON जिसको आप चाहते हो उनकी वर्तमानभावनाएं। ये reading he he she same gender, married unmarried सभी लोगों के लिए है जो भी लव रिलेशनशिप और प्यार मोहब्बत के रिश्ते में है। कलेक्टिव और timeless reading है, आप जब चाहे इसे देख सकते हो, टाइम की कोई बंदिश नहीं। जब आप देखोगे ये तभी से मानी जाएगी और टाइम की कोई पाबंदी नहीं। जितनी रेजोनेट हो रख लेना, बाकी जाने देना, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, किसी के साथ पूरी मैच करती है, किसी के साथ आधी। लेकिन ये पक्की बात है, इस रीडिंग में आपको बहुत सारी क्लैरिटी और एक ऐसी एडवाइस मिलेगी जो आपके रिश्ते और आपके दिल को सुकून पहुंचाएगी, यानी कि आपके प्यार मोहब्बत के रिश्ते को कारगर सिद्ध करेगी। गाइस, ये कार्ड होते हैं, ये एनर्जी बताते हैं, तो आपने इन कार्ड्स की एनर्जी को देखते हुए अपने रिश्ते को फॉलो करना है। और ऐसी भी मैं बीच में बहुत मोटिवेशन बातें बताती हूँ जो आप लोगों को काफ़ी सुकून देती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज देखते हैं divine टैरो आज आपके लिए कितने मेहरबान है। उस पर्सन का आज हाल देखते हैं जो मैंने भी नहीं कभी देखा, लेकिन आप तो जानते हो वो बंदा क्या है या वो बंदी क्या है। जय माता दी। फर्स्ट कार्ड कौन सा है? जी हाँ, एयर साइन आया है सिक्स ऑफ सोर्ड्स का। लीजिए, अर्थ साइन भी साथ ही आ गया सेवन ऑफ पेंटिकल्स का। फाइव ऑफ सोर्ड्स, ये भी guys air sign. The empress, guys major arcana. Ten of swords, temperance, major arcana. Three of pentacle, earth sign. Knight of swords, The tower major arcana, the magician. Guys bottom में आया है थ्री ऑफ सोर्ड्स। अब मैं समझी कि ये जो सारे कार्ड आ रखे हैं ये क्या दिखा रहे थे मुझे। तो चलिए शुरू करते हैं हम रीडिंग, जिस जो है आपके PERSON की current feeling. गाइस आज की रीडिंग जो है ना, मैं आपको बता देती हूँ कि आपके PERSON जो है ना, आप लोगों का रिश्ता जो है ना गाइस, ये अगर आप रिश्ते में हो तो ये काफ़ी मुसीबतों से, ट्रबल से, परेशानियों से चल रहा है। और कुछ लोगों के रिश्ते में, मैक्सिमम लोगों के रिश्ते में खटास चल रही है, खटास चल रही है, समझ गए ना, ब्रेकअप हुआ हुआ है। तो यहाँ कार्ड जो आए हैं ना, इस तरह आए हैं। यहाँ जो दो एम्प्रेस की एनर्जी है ना, द एम्प्रेस की एनर्जी, वो आपको शो कर रही है, चाहे आप वो ही हो चाहे शी हो, क्योंकि एक वेटिंग एनर्जी है ये। आप जो हो, आप ऐसे इंसान हो, मैं आपकी एनर्जी बता रही हूँ, अगर आपके साथ ये मैच करती है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे हार्ट ज़रूर भेजें। आप ऐसे इंसान हो गाइज जो लाइफ में आगे बढ़ना, ग्रोथ पे, चाहे वो रिश्ता हो चाहे वो फाइनेंस हो, उस पे बिलीव करते हो। ज़िंदगी में पीछे मुड़ने, मुड़ के जीने की आपको आदत नहीं है। समझदारी की भी आप में कोई कमी नहीं है। आपका रख रखाव, खाना पीना, घूमना फिरना, हेयर स्टाइल, पहनने ओढ़ने का बहुत बढ़िया है। लेकिन यही चीज़ें देख के आपके PERSON आपके ऊपर पूरी तरह घायल या कहो कि फिदा हुए हुए थे। आप एक पॉजिटिव इंसान हो। अगर ये इंसान ने आपके साथ गलत किया है तो देखिए साथ में मिला हुआ है हमें टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, और इधर क्या मिला हुआ है, फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, कि इस इंसान ने आपके साथ आपको रिश्ते में चीट किया है। किस तरह चीट किया है कि इस तरह का चीट किया है कि आप इस इंसान के साथ दिल ही दिल में कुड़ते रहते हो, लेकिन आर्गूमेंट नहीं कर सकते। कहते हैं ना, प्यार मोहब्बत तो हो गया, लेकिन इस इंसान ने अपने दिमाग में मैनिपुलेशन चलाई है, आपके साथ डोमिनेट किया है, आपके साथ बिहेवियर ख़राब किया है, आपको बड़े प्यार से पीठ पीछे वार किया है, यानी कि चीट किया है आपको। इसकी एनर्जी ये बता रही है कि आपको इसने वेटिंग लिस्ट में, यानी कि वेटिंग में डाला हुआ है। इस टाइम आप इस इंसान को इंतज़ार क्यों कर रहे हो, इस इंसान की current feeling क्यों देखना चाहते हो? क्योंकि आपने अभी तक होप भी नहीं छोड़ी और कहीं ना कहीं आज भी आप इसके साथ बहुत प्रेम करते हो। ये बंदा है या बंदी, इसने आपका दिल पूरी तरह से दुखाया है। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड ये बताता है कि पूरी तरह से बड़े प्यार से पीठ पीछे खुरा घोंपना, जिसमें कि मेरा सांप भी मर जाए, लाठी भी ना टूटे, मेरा नाम भी ना आए और आप सोचो कि इस इंसान की मजबूरी थी। तो इसकी क्या मजबूरी थी? इसने जहाँ तो ये चीज़ आपके लिए फाइनेंस के चक्कर में करी है, जहाँ इनकी लाइफ में कोई और था। तो यहाँ देखिए इस इंसान ने आपके साथ इस तरह का रिश्ता खराब किया हुआ, लेकिन आप चाहते हो कि ये इंसान जो है इसकी फीलिंग पड़े। आप आज भी इसको नोट करते हो, आज भी इसको याद करते हो, आज भी अपने रिश्ते को इसके साथ बनाना चाहते हो। क्यों बनाना चाहते हो? क्योंकि आप दिल से लाइक करते हो और आप ये भी सोचते हो कि मौका तो मिलना ही चाहिए, क्योंकि प्यार मोहब्बत कोई खेल नहीं है, आज यहाँ कल वहाँ। ये अपने अपने थॉट है, हर किसी के थॉट नहीं होते, लेकिन आपके थॉट जो है ऐसे हैं। तो इस पर्सन की अगर मैं आपको बात कहूँ, इसने अगर आपको इस कंडीशन में इस तरह से चीट किया है, आपको वेटिंग में छोड़ा है, तो ये इंसान भी कोई खुश नहीं है, क्योंकि इसके साथ ही मैं आपको लेके जा रही हूँ सीधा बॉटम में, थ्री ऑफ सोर्ड्स। ये इंसान की जो इस टाइम हालत है ये इस तरह से है, थ्री ऑफ सोर्ड, ये बुरी तरह से टूटा हुआ है। और उसकी वजह क्या है कि जिस वजह से इसने आपको चीट किया, चाहे वो फाइनेंस था, चाहे इसकी फैमिली थी, और चाहे इनकी लाइफ में कोई एक्स नेक्स्ट था, वहाँ से इनको जो है रिस्पॉन्स आप जैसा नहीं मिला। ये इंसान जो है पूरी तरह से इस तरह घायल हुआ हुआ है कि अंदर से दुखी है, बहुत परेशान है, रोता बिलखता है, लेकिन आगे नहीं बढ़ सकता, क्योंकि इस बंदे ने आपको बहुत बुरी तरह से प्यार मोहब्बत की जंग में हराया है। अगर इस टाइम ये आपके साथ रिश्ते में है तो कुछ लोगों के पर्सन यही करने वाले हैं या कर रहे हैं। हो सकता है आप रीडिंग गौर से सुनिए, अगर इस टाइम आपके पर्सन हैं कुछ ऐसी बातें कहते हैं कि मैं बहुत परेशान हूँ, मैं बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाना चाहता, मैं मजबूर हूँ, तो आप इस चीज़ को अब अगर रीडिंग आपके साथ मिलती तो आपने सीरियस नहीं नहीं लेना, एक प्रैक्टिकल वे से अपने रिश्ते को चालू रखना है। तो चलिए इस, इस इंसान ने आपका बहुत दिल दुखाया, बहुत दर्द दिया और इस टाइम खुद बहुत दुखी है, लेकिन टूटा हुआ दिल लेके ये जाएंगे कहाँ, ये कहाँ जाएंगे? इस टाइम ये अपने आप को इतना दुखी है, रिश्ते में इतने ड्रामे होने के बाद भी ये अपने आप को हील कर रहे हैं। हील, हील जब इंसान कब होता है, जब बहुत दुखी हो जाता है, जब दिल आंखों के साथ साथ दिल के भी आंसू निकलते हैं, जब दर्द जो होता है किसी के आगे बयान नहीं कर सकता, फूट फूट के आंखों के जरिए निकलता है। तो ये इंसान जो है अपने आप को हील कर रहा है, हीलिंग वे में है, क्योंकि ये अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहता है। क्यों है? क्योंकि ये रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहता है। हमें मिला हुआ है the tower का कार्ड। The tower का कार्ड बताता है इस पर्सन और आपके रिश्ते में काफ़ी परेशानियाँ, काफ़ी तबाहियाँ, काफ़ी थोट जो ना मिलने की वजह से, या तीसरे मेंबर ने रिश्ते में जो तीसरा घुसता है ना, कोई भी रिश्ता हो, ये प्यार मोहब्बत का नहीं, कोई सा भी रिश्ता हो, जब थर्ड आदमी इंटरफेयर करने वाले घुसते हैं ना, वो रिश्ते को चकनाचूर कर देते हैं, इतना कर देते हैं कि एक का मुँह उधर, एक का मुँह उधर। तो यहाँ जो इस कंडीशन में आपको छोड़ा गया था, अब ये ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड जो बता रहा है कि आपका पर्सन जो है आपकी तरफ आने की सोच रहे हैं। जब ये आपके साथ थे तो क्या था, जब आप इनके साथ थे यानी कि इनको और चीज़ों में हो सकता औरों में क्रश जाता हो या औरों के फाइनेंस में, या आपको इन्होंने समय नहीं दिया हो, इनका ध्यान लालच की तरफ था, बढ़ा हुआ था। लेकिन इस टाइम ये इंसान जो है अपने रिश्ते में ट्रांसफॉर्मेशन चाहता है और divine भी चाहता यही है। इतना दर्द लेके ये कहाँ जिएंगे, इनका जो दर्द है ना, आंसू सूखने वाले हैं, ट्रांसफॉर्मेशन होने की सोच रहे हैं और अपने आप को हील कर रहे हैं। अगर मैं कहूँ तो ये बंदा है या बंदी, ये अब अपने शुभ चिंतक से आपके और अपने रिश्ते के लिए एडवाइस अक्सर मांगते हैं। हो सकता है कि इनका कोई शुभ चिंतक इनका फ्रेंड हो या इनका फैमिली मेम्बर जो वेलविश हो, ये जो इनकी बात को, इनके दिल को या इनकी हर चीज़ को समझता हो, या इनको हो कि वो हमेशा ही इनके लिए भलाई सोचता है, तो एडवाइस लेते रहते हैं, क्योंकि यहाँ मिला हुआ है हमें नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड। ये चाहते हैं लाइफ में फिर पूरी तरह पहले जैसा सेट हो और ये एक्शन लेते हुए, आप देख रहे हैं ना, यहाँ टावर का कार्ड है ट्रांसफॉर्मेशन का, साथ में ही एक्शन का कार्ड मिला है कि जैसे ही आपके रिश्ते का ट्रांसफॉर्मेशन होगा, ये बंदा या बंदी एक्शन लेते हुए फटाफट से दिख रहे हैं। मजिशियन का कार्ड यहाँ पे ऊपर कौन कौन सा, सिक्स ऑफ सोर्ड्स। ये divine की ऐसी कृपा है कि अब इनके थॉट ऐसे हैं कि ये चाहते हैं कि अगर एक बार आप लाइफ में इनके साथ आ जाते हो या आप इनके साथ जुड़ जाते हो, चाहे लिविंग हो, चाहे मैरिज हो, चाहे कैसा भी हो, तो ये आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। ये हमेशा आपको दुख सुख में साथ भी देंगे और अपने साथ साथ रखेंगे, भले ही उन लोगों से इनको दूर होना पड़े जो लोग इनके और आपके रिश्ते को ख़राब करते हैं। The magician का कार्ड गाइस ये बता रहा है ज़िंदगी में, लाइफ में जब ये आएंगे सब कुछ अमेजिंग होना है, यानी कि वो सब चीज़ें, वो सब परेशानियां जो चली जाएंगी और जिन चीज़ों का आपको वेट है वो आपकी लाइफ में दोबारा आएंगी। मजिशियन का कार्ड क्या बताता है कि लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी, आपको वो सारी चीज़ें मिलेगी एक ऐसे तरीके से जिसको आप कह सकते हो भी हाँ, अब मेरी लाइफ जो है काफ़ी ब्यूटीफुल है, काफ़ी अच्छी चल रही है, बहुत अच्छा टाइम निकल रहा है। भले ही मैंने वो दुख देखे हैं, लेकिन वो दुख भूलते हुए आपको फिर टाइम नहीं लगेगा। तो गाइज आपके PERSON की जो current feeling है, पास्ट में जो भी कुछ गलत हुआ वो उनकी गलतियां थी, लेकिन इस टाइम वो इस तरह से टूटे हुए हैं। इस टाइम उनकी एनर्जी ये है, दर्द वाला दिल लहूलुहान। तो वो अपने आप को हील करके आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपके लिए बात करते हैं, लोगों से एडवाइस लेते हैं और ना कभी आपसे अलग होने की अंदर ही अंदर से मन में कसम खाते हैं। चाहते हैं एक राजकुमार की तरह आपकी ज़िंदगी में आए हील होके और दोबारा ज़िंदगी और जीवन जो है सुहाना बन सके। तो गाइस जो लोग अभी इस रिश्ते में हैं, जिनके PERSON जो है आपसे अलग नहीं है और आप लोगों के साथ ये सब चीज़ें चल रही हैं, तो आपको इसके लिए क्या जानना होगा वो मैं एडवाइस कार्ड में बताऊंगी। तो ये गाइस इंसान की जो है current feeling बहुत अच्छी है।
तो देखते हैं ये इंसान जो है, आपके जो पर्सन है, जिनके रिश्ते में आप चल रहे हो, आपके लिए क्या एडवाइस है? जिनका रिश्ता खटास में चल रहा है, पर्सन जो है रोज़ नए नए ड्रामे बना के आपको परेशान करते हैं। जय माता दी। तो गाइस आपके साथ आपका एडवाइस कार्ड जो है टेन ऑफ पेंटिकल्स। तो जैसे अगर आप अपने रिश्ते में अभी खटास चल रही है, आए दिन पर्सन के बहाने बन रहे हैं, तो आपको क्या करना है गाइस? इस इंसान की चिकनी चुपड़ी बातों में नहीं आना। अगर आपको हल्का सा भी डाउट है कि ये आपको घुमा रहा है, फैमिली के बगैर किसी रिश्ते में आगे में नहीं बढ़ना। पास्ट में जो अगर कोई गलती होगी तो उसको भूल जाइए। अगर आप पॉजिटिव बनो रहोगे, इस रिश्ते में प्रैक्टिकल बने रहोगे तो क्या होगा आपको, यहाँ देखिए बॉटम में सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, फिर आपके लिए खुशियाँ और घर और सेलिब्रेशन आपको तैयार मिलेगा। लेकिन आपको ऐसे ही रहना होगा, जैसे मैंने बताया है वैसे आपको अपनी एडवाइस में लाना होगा, इस एडवाइस को मानना होगा। एक कार्ड और निकालूंगी गाइस। जो इंसान एक्शन लेने वाले हैं, ट्रांसफॉर्मेशन होने वाला है, आज हम देखते हैं इस बंदे की अब थॉट तो अच्छे हैं, लेकिन टाइम कितना लगेगा। गाइस टेम्परेंस का कार्ड, गाइस नाइन वीक लगेंगे इस इंसान को हील होते हुए और आपकी तरफ आना शुरू हो जाएगा। लेकिन यहाँ टेम्परेंस का कार्ड है, तो ये इंसान बुरी तरह, यहाँ पे भी टेम्परेंस का आया, यहाँ पे भी टेम्परेंस का आया है, तो ये इंसान बुरी तरह यहाँ आप देख रहे हो कि दुखी है, तो नाइन वीक लगेंगे। तो यहाँ थ्री ऑफ कप बॉटम में है, जो ये बता रहा है कि सेलिब्रेशन भी होगा, सब कुछ होगा, लेकिन आपको प्रैक्टिकल बने रहना है और अपने इस रिश्ते के लिए जैसे आप एम्प्रेस की एनर्जी में हो, आपने वैसे ही रहना है। अगर आप लोग अभी एम्प्रेस की एनर्जी में नहीं हो तो हो जाओ, रहो अपनी लाइफ में, अपने रिश्तों में, अपने कैरियर को ग्रो में ध्यान लगाओ। इस रिश्ते को याद करो, पर इतना नहीं कि ज़्यादा खींचने से टूट जाए। यादों का पहर जो होता है थोड़ी देर का होता है, अगर सारा टाइम यादें सिर पे रहेंगी तो वो रिश्ते में ब्लॉकेज आनी शुरू हो जाती है। तो ये थी आपके PERSON की current feeling. अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और जाते जाते जो भी लोग ये रीडिंग जो थी ये जनरल रीडिंग थी, जो लोग पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ आपको सारी सेशन डिटेल मिलेगी। और मैं ये आपको बता दूँ कि ये एक जेन्युइन रेट पे आपकी ये रीडिंग करी जा रही है, तो आपको जल्दी ही उसका जवाब मिलेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।